मौसम बदलते ही बालों का झड़ना जैसी और कई समस्याएं हमारे बालों संबंधित हो जाती है। अगर आपको भी ऐसी ही समस्या है और अगर आप आपके खूबसूरत बालों को चाहते हैं तो आप बिना देर किए मेथी का ये नुस्खा अपनाएं। मेथी का ये नुस्खा चंद दिनों में आपकी परेशानी दूर कर देगा। तो आइए जानते हैं कि कैसे हर चीज़ों के साथ मेथी का इस्तेमाल कर इस समस्या से राहत पाई जा सकती है। झड़ते बालों के लिए ये नुस्खा बेहद कारगर है। बात करूंगा आंवला की, तो आपको बता दूं आंवला सेहत ही नहीं बालों के लिए भी वरदान है। इसे खाने के अलावा आप इसे गूंथें और नींबू के रस के साथ मिलाकर रात भर के लिए छोड़ दें और बालों को किसी कपड़े से ढक दें, सुबह धो लें। ये भी एक समस्या कम कर देगा। और साथ ही साथ अगर हम बात करें एलोवेरा जेल की, तो आपको करना क्या है कि एलोवेरा जो जेल होते हैं बालों को अच्छी तरह ग्रोथ के लिए आप एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर इसे आधे घंटे बाद धो लेते हैं। तो आपको ऐसा करने में 2 या 3 हफ्ता लगाना है और फिर बालों की जो चमक है, बालों का झड़ना है वो बंद हो जाएगा और चमक आ जाएगी। बात करूं प्याज के रस की, तो आपको बता दूं कि मेथी के अलावा प्याज के रस को आधे घंटे तक बालों में लगाने के बाद बालों को धो लें। प्याज बालों को हर तरह के इन्फेक्शन से बचाता है। और अब बात करूंगा मेथी की, तो कहीं ना कहीं मेथी भी आपके बालों को झड़ने से रोकती है। दरअसल मेथी में आयरन और पोटेशियम भरपूर मात्रा में होता है जो बालों को झड़ने और सफ़ेद होने से रोकता है। मेथी के बीज को पीसकर पाउडर बना लें और इसमें कोई भी बालों वाला तेल मिलाकर इस्तेमाल करें। रोजाना इसका इस्तेमाल करने से झड़ते बालों की समस्या दूर हो जाएगी। तो ये थे सारे उपाय जिसे आप अपनाकर अपने बालों की झड़ने की समस्या को रोक सकते हैं। cureyen health desk की रिपोर्ट।